Hello everyone, how are you all. तो I hope सभी आप घर पर अच्छे होंगे और अपनी प्रिपरेशन जो है तैयारी जो है अच्छी कर रहे होंगे। तो हम आज आपके लिए लेकर आए हैं P G T physical education D S S B two thousand eighteen का जो मेल हमारा क्वेश्चन पेपर आया था उसका सेकंड पार्ट। तो फर्स्ट पार्ट अपलोड हो चुका है, अगर किसी ने नहीं देखा तो वो देख लें। और ये मैं सेकंड पार्ट लेकर आया हूँ। फर्स्ट टोटल ये टू हंड्रेड क्वेश्चंस का था और फर्स्ट में मैंने हंड्रेड क्वेश्चन डिस्कस कर दिए थे और सेकंड फेज में मैं सेकंड पार्ट में मैं दूसरे हंड्रेड क्वेश्चन लेकर आया हूँ। ओके, तो वीडियो जल्दी से शेयर कर दीजिए जितने भी लोग हैं, फिर हम स्टार्ट करते हैं। तो the very first question is, cycling is helpful for maintenance and development of physical fitness, it is an dash exercise. तो ये बताना है आपको, जो साइकिलिंग मूवमेंट होता है हमारा, साइकिलिंग जो होती है हमारी वो हेल्पफुल किस लिए होती है, क्या मेंटेन करने के लिए होती है, एरोबिक, एक्रोस्टिक, पैसिव या प्रोएक्टिव। तो देखिए साइकिलिंग एक एरोबिक एक्सरसाइज है जो हम हमारे एरोबिक कैपेसिटी को बढ़ाता है, फिजिकल फिटनेस को। ओके, तो यहाँ पे A is the right answer. Next question क्या कह रहा है, which of the following factor influence physical fitness, age, climate, diet या ऑल ऑफ the above. तो ये आपको चूज़ करना है और कौन सा जो अपना फिजिकल फिटनेस है, फिजिकल फिटनेस को इन्फ्लुएंस करता है। तो एंड डाइट तीनों ही अपना फैक्टर्स हैं, तो all of the above is the right answer. Next question देखते हैं, rhythmic exercise are formed through anaerobic, yogic, aerobic exercise और स्ट्रेंथ। जो जो रिदमिक एक्सरसाइज होती है वो हमारी एरोबिक एक्सरसाइज के अंदर आ जाती है, ठीक है, क्योंकि रिदमिकली होगी तभी तो वो एक एरोबिक एक्सरसाइज बनेगी। ओके, क्वेश्चन क्या कह रहा है, वन जीरो फोर देख लेते हैं। Which of the following disease are commonly not seen during disaster outbreaks. तो यहाँ पर कौन कौन सी डिसीज़ हैं ये बात कर रहा है। तो निमोनिया और मीजल्स, ओके, जो डिजास्टर आउटब्रेक में नहीं आती हैं। तो the right answer is hepatitis. Okay, next question देख लेते हैं। Any activity that use muscle group can be maintenance continuously and is rhythmically in nature is concerned with. तो कोई भी एक्टिविटी जो जो मसल रिदमिकली कंटिन्यूसली वर्क करती है और रिदमिकली नेचर रहती है तो उसको क्या कहेंगे, तो ये बोल रहा है बैलिस्टिक एक्सरसाइज या सर्किट एक्सरसाइज या स्ट्रेचिंग या एरोबिक एक्सरसाइज। तो जो राइट आंसर है इसका, देखो मैंने अभी अभी आपको बताया था कि जो रिदमिक है और कंटिन्यूसली चलती रहती है उसको एरोबिक एक्सरसाइज हम बोलते हैं। तो D is the right answer. यहाँ पे देख लेते हैं हम क्या है, one ten, the criteria that need to be met to diagnose hepatitis infection are. तो जो हेपेटाइटिस इन्फेक्शन है उसको डेवलप करने के लिए क्या चाहिए? Route of infection, reservoir, route of entry या ऑल ऑफ the above. तो the right answer is all of the above इसमें हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following are recognise of psychological issue that teens deal with during their adolescence years. तो जो हमारे टीनेजर्स होते हैं ना, वो एडोलसेंस में कौन कौन सी जो वो है हमारी दिक्कतें, साइकोलॉजिकल इश्यूज जो होते हैं वो क्या क्या फेस करते हैं, तो ये इसमें पूछ रहा है। तो इसमें हो जाएगा एस्टेब्लिशिंग इन आइडेंटिटी या ऑटोनॉमी, एस्टेब्लिशिंग इंटीमेटी इंटीमेसी या फिर ऑल ऑफ the above. तो इसमें सभी चीज़ें आती हैं, वो अपनी आइडेंटिटी भी इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, ऑटोनॉमी भी और अपनी इंटीमेसी भी। तो D is the right answer. Okay, इधर देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, which of the following communicable disease is not transmitted sexually. तो सेक्सुअली हमारी कौन सी डिसीज ट्रांसमिट नहीं होती है? तो यहाँ पर ये दिया है इसमें क्लामीडिया, तो थोड़ा सा अजीब नाम है, gonococcal gonococcal infection, H I V और आपका क्रिप्टोस्पोरिडोसिस। ओके, क्रिप्टोस्पोरिडोसिस। तो ये पूछ रहा है इसमें कौन सी कम्युनिकेबल डिसीज़ नहीं है। तो डिसीज़ थोड़ी सी यहाँ पर हाई है तो घबराए नहीं, इसमें जो है आपका ये वाली इसमें आपकी कम्युनिकेबल डिसीज़ में नहीं आएगी। ओके, बाकी ये कम्युनिकेबल डिसीज़ है, एच I we आपका हुआ, गोनो इन्फेक्शन हुआ या क्रिप्टोस्पोरिडोसिस हुआ, तो ये सारी कम्युनिकेबल है, ठीक है, कम्युनिकेबल डिसीज़ आपको पता तो होगा ही कम्युनिकेबल और नॉन कम्युनिकेबल क्या होता है। जो कम्युनिकेबल स्प्रेड हो सकती है, नॉन कम्युनिकेबल जो स्प्रेड नहीं हो सकती। Okay, which of the following is not a major of problems which adolescence fact. ठीक है, जो मेजर प्रॉब्लम्स नहीं है, ये पूछ रहा है कि एडोलसेंस में एडोलसेंस जिसको फेस नहीं करते हैं, जो बड़े होते हैं ना हमारे twenty plus. Problem of aggressive, okay, typically aggression, problem related to sex, lack of stability and adjustment. तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा प्रॉब्लम रिलेटेड टू सेक्स। तो देखिए जो हमारे एडोलसेंस होते हैं वहाँ तक तो जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं डेवलप हो चुके होते हैं, तो उससे पहले की सेक्स और दिक्कत आती है वो पहले की आती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, which of the following disease are not preventable by vaccination. तो कौन सी डिसीज़ है जो वैक्सीन से प्रिवेंट नहीं हो सकती? तो आपकी मीसल्स है या फिर पर्टुसिस है या रुबेला है या फिर हेपेटाइटिस सी है। तो the right answer is D. देखिए कोई भी हेपेटाइटिस यहाँ पर इलाज उसका नहीं बना है। हेपेटाइटिस तो बड़ा ही खतरनाक होता है, लीवर इन्फेक्शन होता है, बड़ा ही खतरनाक होता है, तो इसकी वैक्सीन काम नहीं करती इसमें, मतलब वैक्सीन बनी ही नहीं है। तो अगर आपको हो गया हेपेटाइटिस तो आप गए काम से, तो इस बीमारी से बच के रहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following does not fall under the characteristics of a family? Family is social concerns. Family is a group through which descent or ancestry can be traced. Family is most basic and important group on primary socialization of individual. Family is the most important group in an any individual's life. तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा family social concern. Okay, A sorry. तो यहाँ पर देख लेते हैं हम, World AIDS Day takes place on the, तो व्हाट्स जो एड्स डे है वो हमको बताना है, जो वर्ल्ड का एड्स डे है वो कब होता है। तो फिफ्थ दिसंबर या फर्स्ट दिसंबर या फिर ट्वेंटी नाइन दिसंबर या जुलाई। तो देखिए इससे तो पता लगता है कि जो ये जो है जुलाई में नहीं दिसंबर में ही हो रहा है। दिसंबर में कब है ये आपको मालूम होना चाहिए। तो इसका जो राइट आंसर है वो फर्स्ट दिसंबर हो जाएगा। फर्स्ट दिसंबर को आपका वर्ल्ड एड्स डे मनाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Malaria prevention and control activities are, तो मलेरिया की प्रिवेंशन एंड कंट्रोल एक्टिविटी क्या क्या हो सकती हैं? Epidemic forecasting and preventive early detection and control monitoring, और भी देख selection vector concern, selection selection करने का अर्ली डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट है, या ऑल ऑफ the का। तो जितना ज़्यादा हो सकता है आपका ऑल ऑफ the above चीज़ें सारे सही रहेंगी, मतलब सब चीज़ें करो तो ज़्यादा बेटर है। तो इसमें डी ही इसके राइट आंसर हो जाएंगे, जो आपका मलेरिया होता है। ठीक है, तो यहाँ पर ये वाला देख लेते हैं एक सौ चौदह। Pregnant adolescents particularly the every young and those who are not receiving parental care are more likely the women in their twenties to have a medical problem such as, तो जो प्रॉब्लम्स होती हैं एडोलसेंस में ट्वेंटीज़ की एज में प्रेग्नेंट होने के बाद वुमेन में, तो क्या क्या हो सकती हैं, क्या क्या होती हैं मेनली प्रॉब्लम्स क्या होता है। तो इसमें जो है एनीमिया है, ये एनीमिया या टॉक्सीमिया या फिर टॉक्सीमिया, तो क्या हो सकता है आपके हिसाब से? देखिए हर क्वेश्चन को अटेम्प्ट जरूर कीजिएगा। मैं इस सीरीज़ को लाने का पर्पस मेरा यही रहता है कि हर क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करें। हर क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करेंगे तो क्या होगा, उसके बाद अपने क्वेश्चन गिनते रहेंगे गिनते जाएंगे, तो उसके बाद अपना लास्ट में आप इसको स्कोर कैलकुलेट कर सकते हैं। और अपने स्कोर आप मुझे लास्ट में ज़रूर बताइएगा ताकि मैं भी देखूं कि आप कितना कितना स्कोर कर पा रहे हैं। तो आप अगर अपना स्कोर लिख देते तो ज़्यादा बेटर है। ठीक है, आगे भी हम ऐसी सीरीज़ ऐसी अलग अलग क्वेश्चंस लाते रहेंगे, पीजीटी के, टीजीटी के, पीजीटी फीमेल के। तो आप इसका बताइए आंसर एक सौ, तो ये जो है आपका B is the right answer. Anaemia और टॉक्सीमिया ये दोनों ही ऐसी दिक्कत हैं, दोनों ही प्रॉब्लम्स हैं जो प्रेग्नेंट वुमेन को जो ट्वेंटीज़ की में प्रेग्नेंट होती है। ठीक है, वुमेन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। Indian teams Indian team participation in Olympic Games is controlled by, तो इंडियन टीम है जो पार्टिसिपेट करती है अपने ओलंपिक में, उनको कंट्रोल करता है। तो देखिए आई ओ सी तो होगा नहीं, और ए ए एफ आई एथलेटिक की वो है Athletic Amateur Federation of India, O C I A भी नहीं है कोई कोई भी कमेटी। तो आई ओ सी इंटरनेशनल कमेटी है और I O A Indian Olympic Association, तो D is the right answer हो जाएगा इसमें, ठीक है। यहाँ देख लेते हैं rickets are associated with, rickets are with abrasion sorry abrasion, knock knees, pigeon chest या ओडेमा। तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारा हो जाएगा नॉकनीज। तो रिकेट्स एक बीमारी होती है जिसमें हमारी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, ठीक है, उससे क्या चीज़ हो सकती है ये बोल रहा है। तो एब्रेशन तो एक स्किन डिसीज़ नहीं हो सकती, ठीक है। पीजन चेस्ट होता है हमारा जिसमें कि चेस्ट आगे की तरफ निकल जाता है कबूतर की तरह, और हमारा ओडिमा भी नहीं हो सकता। तो इसका जो राइट आंसर है नॉक नहीं हो जाएगा। कम कमज़ोर हड्डियों के कारण वो हड्डियाँ जो है अंदर की तरफ झुक जाती हैं आपकी लेग की, femur. To stop bleeding the quickest and most effective way is, तो जो क्विकेस्ट हमारा वे है ब्लीड ब्लीडिंग रोकने का वो क्या हो सकता है? Tourniquet, direct pressure on wound या क्रिप्टोथेरे क्रायोथेरेपी या हाइड्रोथेरेपी। तो देखिए ये सभी की सभी नहीं होंगी, सब जब जब तक आप डायरेक्ट प्रेशर नहीं लगाएंगे। सबसे पहले उसको डायरेक्ट प्रेशर से किसी पे कपड़े से या किसी चीज़ से उसको दबा के रखिए कुछ देर, तभी आपका ब्लीडिंग रुक सकता है। उसके बाद सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो इसमें जो बी है राइट आंसर हो जाएगा। ये देखते हैं हम, first modern Olympic Games was held in the year, तो फर्स्ट जो मॉडर्न ओलंपिक हुए थे वो किस ईयर हुए थे? Nineteen four, eighteen ninety six या नाइनटीन हंड्रेड। तो ये हम सभी को पता ही होगा, जो फर्स्ट ओलंपिक गेम थे हमारे एटीन नाइन्टी सिक्स में हुए थे। जो एंसेंट गेम थे कब हुए थे, कोई मुझे बताएगा? ओके, अगर किसी को पता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वैसे तो बेसिक क्वेश्चन है, फिर भी अगर नहीं पता तो मैं आप, आपको अगली वीडियो में ज़रूर बता दूंगा। Dash dash is the percentage of water in human body, ठीक है। तो ह्यूमन बॉडी में जो वाटर का परसेंटेज है वो आपको बताना है, आपका eighty percent, fifty percent, sixty percent या सेवेंटी परसेंट। तो क्या हो सकता है इसका? Seventy percent is the right answer. Okay, I O A formed in the year, तो आई ओ ए कब बना था वो आपको बताना है। तो देखिए इसका डायरेक्ट एक छोटा सा एक एग्जाम्पल देता हूँ आपको। नाइनटीन ट्वेंटी एट में आपका जो है ओलंपिक खेला था, हम हम जो इंडिया है हमारा ओलंपिक खेला था, और उसी में आपका पहला गोल्ड आपका हॉकी में आ चुका था, ठीक है, टीम गेम में। तो उसमें उससे एक साल पहले हमारे जो आई ओ ए है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन वो फॉर्म्ड हो गई थी। तो D is the right answer. तो इसलिए याद रखना, पहला ओलंपिक का जो गोल्ड पड़ा था हमारा नाइनटीन ट्वेंटी एट में, और उसके बाद एक साल पहले जस्ट फॉर्म हुई थी हमारी। नेक्स्ट क्वेश्चन जब देख लेते हैं, in human body the largest muscle is, तो ह्यूमन बॉडी लार्जेस्ट मसल कौन सी होगी?
पेक्टोरलिस, ट्रेपेजियस या ग्लूटियस या फिर सोलियस। तो ये सब छोटी छोटी मसल हैं। पेक्टोरलिस चेस्ट की है, ट्रेपेजियस शोल्डर के ऊपर कॉलर मसल है, सोलियस आपका लेग की है। तो C is the right answer, क्योंकि बटक पे पाई जाती है, बहुत बड़ी होती है। नॉर्मल इंजेक्शन भी इसी में देते हैं, ठीक है। Physical education is a fundamental right to every citizen is included in. तो physical education ये फंडामेंटल राइट है, तो ये एक डेफिनेशन ये किसने दी थी, ठीक है, ये उसने बोला यूनेस्को ने, डब्ल्यू एच ओ ने, या फिर स्नाइप्स ने, या फिर एच आर डी मिनिस्ट्री ने। तो ये आपको बताना है। राइट आंसर is UNESCO, ठीक है, यूनेस्को चार्टर में ही लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन इधर देख लें, in muscle fibre the proteins must present is. तो मसल फाइबर में कौन से प्रोटीन होते हैं, मायोसिन, एक्टिन, ए बी या फिर नोन ऑफ the. तो ये दोनों ही प्रोटीन इसमें होते हैं मसल में, ठीक है, मायोसिन और ये एक्टिन। तो यहाँ कोई घबराने वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। Heart rate is defined as, heart rate को क्या बोला जाता है? Number of heart contraction per minute, quantity of blood pumped away by the body heart in a one minute, number of systolic contraction per minute, या फिर number of diastolic contraction per minute. तो क्या हो सकता है इसमें? तो नंबर ऑफ हार्ट कॉन्ट्रैक्शंस, ठीक है, हार्ट कॉन्ट्रैक्ट कितनी बार हो रहा है ये इसमें देखते हैं हार्ट रेट में। तो A is the right answer. यहाँ देख लेते हैं, while playing football dash type of energy is use. तो तो फुटबॉल खेलते हुए कौन सी एनर्जी आपकी यूज़ होती है? मस्कुलर, काइनेटिक, इलेक्ट्रिकल, ठीक है, या थर्मल। तो आप इसको, आपको इसका सही जो है आपको बताना है। देखिए मैंने इस क्वेश्चन को चेक किया और अपने आंसर की में भी ये क्वेश्चन जो है काइनेटिक एनर्जी दे रखा है, लेकिन मैं इसके ख़िलाफ़ हूँ, सही बताऊँ तो, क्योंकि जब फुटबॉल खेलते हैं तो खेलते हुए दौड़ते हुए तो यार मस्कुलर मसल यूज़ होंगे ना, तो मसल मस्कुलर एनर्जी होना चाहिए, लेकिन इसमें जो है काइनेटिक एनर्जी बोल रहा है, तो मुझे ये डाउटेबल लग रहा है। फिर भी आपको किसी को लगता है तो आप बताइए। इसमें कई जगह मैंने क्वेश्चन देखा तो एक जगह मैंने इसका मस्कुलर एनर्जी भी देखा है, तो इसलिए बता रहा हूँ। तो मस्कुलर एनर्जी मेरे हिसाब से होगा, फिर भी आपको लगता है काइनेटिक तो काइनेटिक, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी तो वो होती है ना जिसमें कि ऊपर से हम जब किक मारते हैं तो बॉडी बॉडी हमारी हवा में फ़्लो कर गई, ठीक है। सपोज लाइक फुटबॉल को हमने किक किया तो फुटबॉल हवा में फ़्लो कर गई, तो फुटबॉल में इस टाइम क्या है, उस टाइम काइनेटिक एनर्जी है, ठीक है, गतिज ऊर्जा जिसे बोलते हैं, तो काइनेटिक एनर्जी है उसमें। लेकिन हम जब खेलते हैं तो हम किस लिए खेलते हैं, ठीक है, हम हम अपनी मसल्स का एनर्जी का यूज़ करके तो खेलते हैं। बॉडी से बॉडी हमारी हमारी होती है उसमें, लेकिन काइनेटिक ऊर्जा कैसे होगी उसमें? तो मैं थोड़ा सा इसमें हूँ, तो आप इसका राइट आंसर आपका ज़रूर दीजिएगा अगर आपको अगर पता है तो, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन is, अगर आप कंपटीशन में इसको लगाएं तो अगर आपका एग्जाम आए तो इसमें आप काइनेटिक एनर्जी लगाइएगा, क्योंकि dsssb वालों ने इस आंसर की में इसका काइनेटिक एनर्जी ही दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Depression is characterized by more extreme feeling of the hopelessness, sadness, isolation, worry, withdrawal and worthless that last for the. तो ये इसमें बताया है कि डिप्रेशन और ये जो होता है एक्सट्रीम फीलिंग होपलेस की, सैडनेस की, ठीक है, आइसोलेशन की, वरी की, मतलब जो हमारा डर है, तो withdrawal and worthless that last for, तो कितने दिन तक ज़्यादा रह सकता है, ठीक है, two week more, two days, one week and one month. तो इसका आंसर क्या हो सकता है बताइएगा। थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन है साइकोलॉजी का। तो ये टू वीक्स और मोर, तो इसमें ये इतना रह सकता है कि अगर आपको आइसोलेशन फीलिंग या होपलेस की कोई दिक्कत हो जाती है तो वो कितने दिन तक रह सकती है, ये इसमें बताया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वन ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है हमारा, बेटर एक्सेस, यहाँ कोई क्वेश्चन तो नहीं छूटा है, ठीक है, क्वेश्चन तो हो गए। Better access to dash and service can reduce the number of girls becoming pregnant and giving birth at a too young age. तो इसमें पूछ रहा है कि सर्विस जो जिस टाइप की सर्विस है इसमें रिड्यूस हुए हैं नंबर ऑफ गर्ल्स बिकमिंग, तो प्रेग्नेंट होने के जो गर्ल्स प्रेग्नेंट होने के जो नंबर्स हैं वो थोड़े से रिड्यूस हुए हैं, ठीक है, रिड्यूस हुए हैं। तो इसमें बताना है कौन सी कौन सी एज में, pregnancy care, contraceptive information, health care या फिर dash of none of the above. तो देखिए हमारी इंडिया की पॉपुलेशन है बहुत ज़्यादा इसीलिए है क्योंकि इतनी ज़्यादा अवेयरनेस नहीं है, बहुत ज़्यादा लैक ऑफ नॉलेज की वजह से हमारे जो इंडिया में पॉपुलेशन है वो ज़्यादा है, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा पैदा कर लेते हैं, तो इस वजह से। तो ये पूछ रहा है कि ये और ये चीज़ जो है हमें प्रोवाइड कराती है कि बच्चे कम हों, हमारी प्रेगनेंसी लेवल थोड़ा सा गिरे, थोड़ा हमारा जो प्रेगनेंसी रेट है हमारे इंडिया का थोड़ा सा रिड्यूस हो, तो क्या और चीज़ हो सकती है इसमें। तो इसमें कॉन्ट्रासेप्टिव इन्फॉर्मेशन बताया, जितनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होगी इस बारे में उतनी ज़्यादा हम कंट्रोल कर पाएंगे। देखिए घूम फिर के वही बात आ गई मैं जो बता रहा था, एजुकेशन, बच्चे जो लोग हैं समझदार होंगे और अपने चिल्ड्रंस पर काबू भी पाएंगे, ठीक है। Which of the following is not an important aspect of prenatal care among women? तो इसमें बताया it reduces the risk of pregnancy complication, it reduces the fetals and plants, it keeps women motivated, it helps to ensure the medication women take herself. तो इसमें पूछा है ठीक है, कोई भी इसमें प्रीनेटल केयर वुमेन में नहीं आता, ये पूछ रहा है इसमें। तो it keeps women motivated, तो C is the right answer हो जाएगा इसमें। यहाँ देखते हैं, presents can prevent parents can prevent their children from using drugs by taking to talking to them about drugs. ठीक है, ये बोल बोल रहा है कि किस वजह से, मतलब किस तरीके से जो पेरेंट्स हैं वो रोक सकते हैं अपने बच्चे को ड्रग्स लेने से, तो उनसे बात करके पहला बोल रहा है, ठीक है, talking to them about drugs, ठीक है, ओपन कम्युनिकेशन करके या फिर रोल मॉडलिंग करके, कोई रोल मॉडल बन के दिखा दो अपन उनको कि हम हम अपनी उम्र में ऐसे थे वैसे थे करके कुछ एक, ये इसमें डी सारे के सारे हो जाएंगे। तो आप क्या आते हैं इसका, आप अपने हिसाब से अटेम्प्ट इसको ज़रूर करिए। तो मेरे हिसाब से और आंसर की के हिसाब से ये जो आंसर है आपका ऑल ऑफ the above हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि सारी चीज़ें उसमें काम आएंगी, ठीक है। Which of following, ये तो होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following are types of families. ठीक है, न्यूक्लियर फैमिली, एक्सटेंड फैमिली। तो फैमिली कितने तरह की होती है पूछ रहा है, न्यूक्लियर या एक्सटेंड एक्सटेंडेड या बोथ, तो वो आपको बताना। तो C is the right answer, both हो जाएगा इसका, ठीक है। Children acquire skill at the every early stage of their life if the dash are responsive and understanding. तो क्या होता है, ठीक है, इसमें बताना है आपका टीचर, पेरेंट्स, रिलेटिव्स और फ्रेंड्स। क्या होगा इसका right answer? B, parents is the right answer, ठीक है। Family is biological social unit, इधर देख लेते हैं, composed of husband, wife and children. तो जो फैमिली होती है बायोलॉजिकल सोशल यूनिट होती है जिसमें कि इंक्लूड रहता है आपका हस्बैंड रहती है, वाइफ रहता है, चिल्ड्रन रहता है, ठीक है। ये किसने डिफाइन किया था, तो ये पूछ रहा है कि किसने डिफाइन किया था, किसने बताया था, फैमिली की डेफिनेशन किसने दी थी। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा सी, एलियट एंड मेरिल ने, ठीक है। तो साइकोलॉजी से जो क्वेश्चन थे यहाँ पर थोड़ा टिपिकल पूछे गए थे, ठीक है। तो आप इस बार जाएँ तो साइकोलॉजी और फिजिकल जो, जो हमारा एनाटॉमी फिजियोलॉजी है बायोमैकेनिक्स वो अच्छे से करके जाएँ, ठीक है। Permissive parenting is a parenting style in which a child's freedom and their autonomy are valued and parents tend to rely mostly on understanding, talk, thinking, reasoning, explanation या experiencing, enjoying या none of the above, ठीक है। इसमें क्या हो जाएगा आपका answer? So the right answer is reasoning and explanation, ठीक है। यहाँ देख लेते हैं, dash is called are as study of joints. तो स्टडी ऑफ जॉइंट को क्या बोलते हैं? आर्थ्रोलॉजी, किंसोलॉजी, बायोलॉजी या एंथ्रोपोमेट्री। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं एंथ्रोपोमेट्री किसे कहते हैं।
देखिए एंथ्रोपोमेट्री से कहते हैं जिसमें कि हम बॉडी के सेगमेंट्स, सपोज लाइक ह्यूमरस या रेडियस या अल्ना, तो एक एक हड्डी की जो हम लेंथ मेज़र करते हैं वो एंथ्रोपोमेट्री में आ जाता है। बायोलॉजी किसको कहते हैं, जिसमें हम लिविंग थिंग्स को स्टडी करते हैं, ठीक है। किंसोलॉजी क्या आता है, स्टडी अबाउट ह्यूमन मोशन, ठीक है, मोशन की स्टडी करना। एंथ्रो आर्थ्रोलॉजी होता है स्टडी अबाउट जॉइंट, तो ये is the right answer, ठीक है। ठीक है, ये देख लेते हैं। The role of parents in the child's development process consistently involve the contribute without change in the fact that parents are the child's, तो इसमें ज़्यादा friends, learning models, first teachers and listeners. तो the right answer is learning models यहाँ पर हो जाएगा। और क्या है यहाँ पर, the launch of Rajiv Gandhi Khel Ratna award scheme was in the year, तो राजीव गांधी की कब लॉन्च हुई थी वो आपको बताना, आर जी के ए, ठीक है, चौरानवे से पचानवे, इक्यानवे बयानवे, ninety one ninety four, ninety two ninety three, ninety three ninety four. तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा बी, ठीक है, ये nineteen ninety one to nineteen ninety two. तो ये हमारा आर जी के स्टेब्लिश था, मतलब उस, उस साल से चालू हुई तो भारत राजीव गांधी खेल रत्न, ठीक है। और हम देख लेते हैं वन थर्टी सेवन का, in the sixteen Commonwealth Games which country has won maximum number of medal, sorry, तो मेडल्स कितने सबसे ज़्यादा सिक्सटीन ओलंपिक गेम्स में सबसे ज़्यादा मेडल किसने जीते थे, तो ये पूछ रहा है किस कंट्री ने, इंडिया ने या आपका ऑस्ट्रेलिया ने या आपका इंग्लैंड ने या आपका कनाडा ने। तो the right answer is B, Australia आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which type of motivation is applicable to young children. तो जो यंग चिल्ड्रन होते हैं, मतलब छोटे बच्चे जो होते हैं, उन पे किस टाइप का मोटिवेशन काम नहीं करता, ठीक है, इसमें यही पूछ रहा है। Achievement motivation, intrinsic motivation, extrinsic motivation या नन ऑफ the above. तो ये बहुत ज़्यादा बहुत most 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 important question है, इसको आप रख लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार पूछा गया है और मे भी चांसेस है कि इस बार फिर से ये आएगा। तो देखिए जो यंग चिल्ड्रन है, बच्चे जो होते हैं, उसमें आप आप बाहर से चाहे कितना भी कह लो वो काम नहीं करेंगे, ठीक है। बाहर से उनको कितना भी कह दो, कितना ही मोटिवेट कर लो, आप उनको फिल्म दिखा लो या कुछ भी दिखा लो, तो वो मोटिवेट नहीं होंगे। उनको अगर करना होगा तो वो अपने से ही करेंगे। तो यहाँ पे सॉरी मैं थोड़ा सा उल्टा बोल रहा हूँ। तो जो इंट्रिक्स इंट्रिंसिक मतलब जो अंदर का है, एक्सटेंसिव जो अगर उनको आप बाहर से कितना ही बोल लो वो काम वो नहीं करेंगे, ठीक है। आप उनको कितना भी मूवी वगैरह दिखा लो, कितना भी कुछ करा लो, वो नहीं करेंगे जब तक उनको अंदर से नहीं आए, जब को तो उनको कोई बाहर से नहीं बोलेगा तब तक नहीं, ठीक है। तो इंट्रिंसिक मोटिवेशन वो जो है अंदर से नहीं लाते। जैसे हम बड़े हैं, ठीक है, हम ट्वेंटी एज में हम कहते हैं ये कर देंगे वो कर देंगे, अब तो आग लगा देंगे, हमारे अंदर से आता है। लेकिन छोटे बच्चे में ये नहीं होता। वो छोटे बच्चे क्या हैं, वो चाहते ही नहीं है मेहनत करना। छोटे बच्चे क्या करते हैं, उनको बस सिर्फ इंजॉय इंजॉय इंजॉय, सिर्फ प्लेइंग चाहिए उन्हें, तो खेलना है उन्हें सिर्फ, उन्हें मेहनत से कोई लेना देना ही नहीं होता है। तो इंट्रिंसिक मोटिवेशन जो होता है वो उन पर काम नहीं करता है, ठीक है। इतना बात सिंपली समझ लीजिए। यहाँ पर देख लेते हैं next question one forty two को, which of the following was the first to facilitate the introduction of modern physical education in schools, ठीक है। नेशनल पॉलिसी ऑफ क्या है, national policy of education, national fitness corps, और आपका हो जाएगा the plain plan of physical education recreation N C E R T. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा बी, ठीक है, national fitness corps. Which of देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which was the first institution in India to to propagate the cause of indigenous and physical education. तो government college of physical education है, ठीक है, वाई एम सी है, एल एन सी बी है, हनुमान विद्या पाठशाला है, ठीक है। इसमें ये पूछ रहा है अमरावती में। तो ये पूछ रहा है physical education का जो इंस्टीट्यूशन है इंडिया में वो सबसे पहले कौन सा था, सिंपल है ये पूछ रहा है। तो हमारा हनुमान, देखिए हनुमान व्यायामशाला जो हमारी अमरावती में खोली गई थी वो सबसे पहले यहाँ पे पूछी गई है, जो उन्नीस सौ उन्नीस सौ चौदह में खोली गई थी, ठीक है, सबसे पहले इंडिया में। तो ये हो जाएगा इसका राइट आंसर डी। नेक्स्ट यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ देख लेते हैं, which of the meditation motivation sorry is not applicable to young children. ये तो हो गया था हमारा। One ninety six one thirty nine in sports person the cause of frustration is, तो स्पोर्ट्स पर्सन में फ्रस्ट्रेशन का कॉज क्या होता है, natural outcomes of competitive sports, result of own performance. हाँ, नेचुरल परफॉर्म जो हमारा कंपटीशन का नेचुरल आउटकम है उसके कारण उनको ज़्यादा गुस्सा आता है, या फिर उनके खुद के परफॉर्मेंस से उनको ज़्यादा गुस्सा आता है, ठीक है, या फिर उनको normally due to mismatch the level of aspiration of ability, उनके लेवल से मिसमैच हो जाता है कोई भी उनका जो वो है, ठीक है, एबिलिटीज़ है उसके कारण, या फिर रिजल्ट ऑफ गुड परफॉर्मेंस, अच्छे रिजल्ट के परफॉर्मेंस है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा, C. तो उन नॉर्मली क्या होता है, उनको लगता है कि वो ज़्यादा खेल सकते हैं और उनके एबिलिटी भी अच्छी होती है, लेकिन उनकी परफॉर्मेंस उनके उससे मैच नहीं खाती, ठीक है, परफॉर्मेंस आ गई कम, तो ये जो होता है ये इसलिए वो ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन का कॉज है, ठीक है। यहाँ पर हम देख लेते हैं स्टोरेज ऑफ ए टी पी, तो स्टोर ए टी पी का स्टोरेज कहाँ होता है ये पूछ रहा है, लीवर, मसल, गॉल ब्लैडर या pancreas. The right answer is B, muscle में इसका स्टोरेज होता है, ठीक है। यहाँ देख लेते हैं the behaviour of a person is influenced during adolescence by society, family, peer group या स्कूल। तो यहाँ पे पूछ रहा है जो एडोलसेंस का है, जो हमारा पीरियड है एडोलसेंस वाला, ठीक है, बारह से अट्ठारह वाला जो पीरियड है, उसमें भी हमारा इन्फ्लुएंस जो हमारा बिहेवियर है किससे सबसे ज़्यादा होता है, तो सोसाइटी, फैमिली या पीयर ग्रुप या school. So the right answer is peer group, ठीक है। देखा होगा बारह से अट्ठारह साल की उम्र में बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली के बजाय अपना अपने जो फ्रेंड्स हैं उनके साथ घुलना मिलना पसंद करते हैं, ठीक है, पीयर ग्रुप है, ग्रुप में रहना पसंद करते हैं। और बारह साल से नीचे अगर यहीं पे पूछता ये कि जो चाइल्डहुड है, चाइल्डहुड में जो हमारा बिहेवियर है किससे ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है, तो वो वहाँ पर आपका फैमिली हो जाता है, ठीक है, और पूछा जाता है ये normally question. The family is not just a simple set of individual engaging in their activity. तो फैमिली जो है simple set of individual engaging activities नहीं है, इसे पूछ रहा है simple social transformation, society based equality, complex social formation, all of the above. तो the right answer is complex social information, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्या कह रहा है, dash defined dash defined as the most appropriate physical education curriculum. तो कौन सा जो है सबसे अच्छा करिकुलम इसने डिफाइन किया है, prescribe course of subject for study, ठीक है, division of the subject for study, putting educational philosophy into action या नन ऑफ the above. तो क्या हो सकता है यहाँ पे, तो C, putting educational philosophy into action, ये is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देख लें, which of the following is not a dimension of personality, physical dimension, dimension dimension, mental dimension या साइकोलॉजिकल डायमेंशन या सोशल डोमेन। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा सी, साइकोलॉजिकल डायमेंशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम, practice practice makes perfect, practice man practice makes man perfect closely associate with which of the following law of learning. तो प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, ये जो हमारा थ्योरी है, ये जो हमारा सेंटेंस है, ये किस चीज़ पर ज़्यादा वो करता है, ठीक है, किस लॉ ऑफ लर्निंग को दर्शाता है, law of frequencies, law of readiness, law of effect या law of all of the above, ये पूछ रहा है, ठीक है।
तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा, देखिए बहुत ही सिंपल है, जो प्रैक्टिस, जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा अपना आपका जो वो है वो आता जाएगा। तो इसमें लो ऑफ फ्रिक्वेंसी आ जाएगा, A is the right answer. Frequency, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे, जितना आप प्रैक्टिस करते जाएंगे आपकी जो चीज़ है वो परफेक्ट होती जाएगी, ठीक है, law of frequency. Next question देखते हैं, which of the following is not a theory of motivation. Theory की मोटिवेशन की थ्योरी कौन सी नहीं है? इंस्टिंक्टिव, ड्राइव, मोटिव या इंसेंटिव। तो मोटिवेशन की थ्योरी इसमें कौन सी नहीं है बताया वही। तो मोटिव मोटिव थ्योरी जो है ये मोटिवेशन की नहीं है, बाकी ये तीनों थ्योरी मोटिवेशन की है, ठीक है। यहाँ देख लेते हैं हम, dash is also called as hair line fracture. Hair line fracture किसको नहीं कहा जाता है, सॉरी किसको कहा जाता है? इम्पैक्टेड को, इंफ्रास्ट्रक्चर को, या टॉर्टस को, या ग्रीनस्टिक को। तो जो हेयर लाइन फ्रैक्चर है वो हमारा इन्फ्रैक्शन फ्रैक्चर को कहा जाता है। B is the right answer, ठीक है। बाकी तो आपको पता ही है कि जो आपका ग्रीनस्टिक फ्रैक्चर है वो बच्चों में पाया जाता है, ठीक है। यहाँ देख लेते हैं, dash sorry in an average adult the stroke volume is, तो स्ट्रोक वॉल्यूम पूछ रहा है नाइन्टी, सेवेंटी या एट्टी या एटी फाइव एम एल आपका होता है, क्या होता है? तो right answer is seventy M L आपका स्ट्रोक वॉल्यूम होता है एक एडल्ट में। यहाँ देख लेते हैं, the human personality is the end of dash combination, <clears throat> knowledge and experience, nature and nurture, personality and behaviour, ये एम एंड ऑब्जेक्टिव। तो इसका जो राइट आंसर है हमारा हो जाएगा B is the right answer, nature and nurture इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देख लेते हैं, fuel used by the body while doing the exercise of severe intensity. तो जो फ्यूल है यूज़ करती है body during the exercise, severe intensity के साथ जब हम एक्सरसाइज करते हैं और फ्यूल यूज़ करती है तो वो कौन सा फ्यूल होता है? लेस कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट या कार्बोहाइड्रेट एंड फैट इक्वलिटी, क्या होगा बताओ? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा कार्बोहाइड्रेट, सिंपल कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट हमारा यूज़ करती है बॉडी, कोई भी हम काम करते हैं तो एकदम फास्ट इंटेंसिटी से पहले ए टी पी आएगा, फिर ए टी पी के बाद सीधे कार्बोहाइड्रेट, तो A T P is a part of carbohydrate, ठीक है। देखते हैं ये वाला क्वेश्चन क्या कहता है, मैच करना है लिस्ट वन से लिस्ट सेकंड को भाई। तो इसका जो आंसर है तो आपको लिस्ट वन से लिस्ट सेकंड को मैच करना है, इंटेलिजेंस को मैच करना है, ठीक है। इंटेलिजेंस यहाँ पर thought of predict behaviour intelligence and, तो देखिए सबसे पहले इसमें सबसे सिंपल पकड़ते हैं, जो आपका एनजाइटी है, सी एनजाइटी जो है आपका डिस्टर्ब स्टेट ऑफ माइंड। तो एनजाइटी मतलब डर जो होता है हमारा, तो इस एक डिस्टर्ब स्टेट होती है जो माइंड की डिस्टर्ब हो जाती है, तो सी का सिंपली फोर्थ होगा, ठीक है। और हमारा जो है एटी अराउजल, अराउजल जो है हमारा एक ऐसी स्टेट है जिसमें कि हमारी रेडीनेस टू परफॉर्म, रेडी हो जाते हैं परफॉर्म करने के लिए, ठीक है। तो सी का तो हो जाएगा भाई डी, और डी का हो जाएगा हमारा दूसरा, ठीक है। तो तीसरे का तीसरे का क्या बताया मैंने, सी का हमारा हो जाएगा डी, तो सी का डी यहाँ पर दो हैं, ठीक है, ये भी है और ये भी है। और हमने डी का बताया था भाई, अराउजल का हमने बताया था रेडीनेस टू परफॉर्म, तो जो डी है, ठीक है, एंजाइटी, तो यहाँ पर जो सी का देखिए यहाँ तो सी का सीधा सीधा मिल रहा है आपको, सीधा सी का डिस्ट्रीब्यूशन, सी का जो है चौथा हमारा एक ही में है, वो हमारा सी में है, ठीक है, इसमें, ठीक है। तो D is the right answer में हो जाएगा, ठीक है, सी का चौथा। चलो फिर आगे चलते हैं। Minerals which keeps straight, sorry पूरा पूरा नहीं दिख रहा है, मिनरल्स नील्स हेयर हेल्दी, तो कौन सा मिनरल होता है जिसमें जो हमारा ब्रेन है, नील्स और हेयर को हेल्दी रखता है? तो फटाफट इसका आंसर बता दो। इसका जो आंसर है वो है सल्फर। जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। For complete treatment for complete treatment of the sports injuries one should depend on. तो कंप्लीट ट्रीटमेंट लेने के लिए एक इंडिविजुअल को किस चीज़ पर डिपेंड होना चाहिए? कोरिलेट करेक्टिव एक्सरसाइज थेरेपी या philosophy only, sorry physiotherapy only या बोथ। तो देखिए बोथ के साथ आप चलोगे तभी आप कंप्लीट रेस्ट, कंप्लीट आपकी जो इंजरी है रिकवर कर पाओगे। तो इसमें आप पे C is the right answer हो जाएगा। आगे देखते हैं क्या कह रहा है। Sports ethics is focused on equality in sports which is an expression. Sports ethics की बात कर रहा है, ठीक है। एथिक्स में आपको पता ही है स्पोर्ट्समैनशिप और ये सब जो चीज़ें आती हैं जिसमें इज्जत देनी पड़ती है दूसरे सामने वाले को, और स्पोर्ट्स के प्रति भी हमारी भावना अच्छी होनी चाहिए, वो सब एथिक्स में आ जाती हैं। तो ये क्या कह रहा है, human excellence, human potential, human behaviour या ह्यूमन रिलेशन, तो किस चीज़ को इन्फ्लुएंस करते हैं ये आपको बताना है। ह्यूमन पोटेंशियल, जब पोटेंशियल चीज़ होती है ना, उसी चीज़ से ही हमारा जो स्पोर्ट्स एथिक्स है वो चीज़ें आती हैं। यहाँ पे हमारा देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which of the following is not a it not a source of protein. ठीक है, प्रोटीन का सोर्स बताना है कौन सा नहीं है। तो मिल्क आपका सोर्स है, एग्स आपका सोर्स है प्रोटीन का, मीट भी आपका सोर्स है, लेकिन ऑयल जो है वो आपका सोर्स भाई नहीं है। तो C is the right answer, oil से आपका प्रोटीन नहीं मिलता है, ठीक है। तो ऑयल से सिर्फ फैट मिलता है, और अगर अच्छा ऑयल हुआ तो आपको ओमेगा थ्री भी मिल जाएगा, जो अच्छा फैटी टिश्यूज होता है, अनसैचुरेटेड अनसैचुरेटेड फैट जिसे बोलते हैं, ठीक है।
देख नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, circuit training is an effective method for developing. Circuit training जो है होती है वो क्या आपका डेवलप कर सकती है? एबिलिटी, स्पीड, फ्लेक्सिबिलिटी या फिर strength endurance. So strength endurance is the right answer. Which of the following psychology factors are not affecting sports performance? तो कौन सी जो साइकोलॉजिकल हमारी वो है फैक्टर जो स्पोर्ट्स को अफेक्ट नहीं करते हैं, परफॉर्मेंस को अफेक्ट नहीं करते हैं? स्ट्रेस, एंजाइटी, एग्रेशन या कोहेशन। तो आपको इसका आंसर बताना है कि कौन सा है। तो इसमें देखिए स्ट्रेस भी आपका अफेक्ट करता है, स्ट्रेस हो गया तो भी आपकी परफॉर्मेंस नीचे आ जाएगी। एंजाइटी आपको अफेक्ट करता है, एंजाइटी हो गई तो भी आपकी परफॉर्मेंस नीचे आ जाएगी। एग्रेशन भी ऑब्वियसली, कोहेशन जो होता है वो अफेक्ट नहीं करता है इतना, ठीक है। तो D is the right answer. यहाँ पे देख लें next question, to make penalty stroke in hockey any skill can be used except. तो हॉकी का पेनल्टी स्किल स्ट्रोक लेते समय कौन सी जो है, तो ये पूछ रहा है stroke in hockey any skill can be used except. तो किस किस किसको छोड़कर एक स्किल ऐसी इसमें जिसमें पेनल्टी लेते समय हॉकी में वो यूज़ नहीं कर सकते, वो है हिट, पुश, किक या स्कूप। तो कौन सी नहीं कर सकते भाई? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए जब हम पेनल्टी लेते हैं तो बहुत ज़्यादा नज़दीक होते हैं और उस टाइम अगर आप बहुत अगर किसी को मारेंगे तेज़ी से तो हो सकता है इसको मुंह पे या उस पर लग जाए, हो सकता होता भी नॉर्मली। तो ठीक हिट से जो होता है सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है यहाँ पे, इंजरी के चांसेस बनते हैं। तो इसमें ए ही इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसमें हिट अलाउड नहीं है, ठीक है। आपका हॉकी में पेनल्टी लेते समय हिट अलाउड नहीं है। The term reinforcement is रफली synonyms with the term of, तो आपको reinforcement का synonyms पता करना है, रिवॉर्ड या अवार्ड या गेन या ड्राइव। तो जो reinforcement का जो हमारा सिनोनिम्स हो सकता है, क्या हो सकता है भाई? तो रिवार्ड इसका सिनोनिम्स हो सकता है। रिवार्ड देंगे तभी तो हमारा रीइंफोर्समेंट मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या बोल रहा है यहाँ पे, which of the following is the best measure to of variability. तो वेरिएबिलिटी मेजर करने के लिए क्या मेजर हो सकता है, ठीक है, क्या चीज़ हो सकती है? Mean deviation, range, standard deviation या नन ऑफ the above. तो पीजीटी में ये आपको नेसेसरी है कि आप अपना जो बेसिक है अपना स्टैटिस्टिक्स का, ठीक है, रिसर्च स्टैटिस्टिक्स का, वो आपको पढ़कर जाएँ। तो स्टैटिस्टिक्स का ही आपका क्वेश्चन है। तो इसमें जो स्टैंडर्ड डेविएशन होता है वो आपको बेस्ट मेजरमेंट दे, देता है आपका वेरिएबिलिटी का, ठीक है। बाकी देखते हैं, match much of the motor skill learning takes place during. तो ये जो मोटर स्किल है वो डेवलप होती हैं किस में, चाइल्डहुड में या इन्फेंसी में या एडोलसेंस में या फिर कंपटीशन में। तो मोटर स्किल सबसे ज़्यादा मैं बता दूं आपको जो डेवलप होती हैं वो आपकी चाइल्डहुड में सबसे ज़्यादा होती हैं। उसमें सबसे ज़्यादा जो बच्चा है कूदना फांदना जितना भी है, लुढ़कना और जंप, आपका वॉक, दौड़ना और रोटेशन और गिरना पड़ना, ये सब चाइल्डहुड में सबसे ज़्यादा सीखता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा डेवलप होती हैं। डेवलप इन्फेंसी में भी होती हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन चाइल्डहुड में सबसे ज़्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, instrument which measures lungs capacity. तो इस लंग कैपेसिटी को कौन सा जो इंस्ट्रूमेंट मेजर कर सकता है? सिग्नोमोनोमीटर, एनिमोमीटर, वेट स्पायरो या फिर गैल्वेनोमीटर। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा सी। तो स्पायरोमीटर जो होता है ना वो हो जाता है हमारा लंग्स कैपेसिटी को मेजर करने का तरीका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, among the following the most cohesive group is. तो कौन सा ग्रुप है जो मोस्ट कोहेसिव रहता है अभी? A cultural troupe, a school class, a club football team, a religious congregation. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा A, sorry A club football team, C is the right answer. यहाँ देख लेते हैं, a treadmill is used for measure. तो ट्रेडमिल जो होती है जिस पर हम एक ही जगह दौड़ते रहते हैं, मशीन होती है, उससे क्या मेज़र होता है? फोर्स, स्पीड, पावर और वर्क डन इन रनिंग। क्या चीज़ मेज़र होती है भाई? ये तो कोई भी बता देगा कि इससे जो हमारी रनिंग की कैपेसिटी है वो यूज़ होती है, रनिंग मेज़र होती है, ठीक है। और क्या है नेक्स्ट यहाँ पर देख लेते हैं, what refer to the idea that people help other without personal gain. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सोशलिज्म, फिलैंथ्रोपी या फिर ऑथरिज्म या फिर सर्विस बिफोर the self. तो इसका जो राइट आंसर है क्या हो जाएगा? C is the right answer, ठीक है, ऑल्ट्रिज्म। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, individual government bodies, sports organisation responsible for the operation of C, ठीक है, स्पोर्ट्स डेवलपमेंट के लिए ये हो जाएगा। बाकी हम देख लेते हैं, which of the following present personal sorry personal attributes of the coach has greatest impact in the athlete mind both in the practice and competition. तो कौन सा जो है पर्सनल एट्रीब्यूट्स है कोच का जो ग्रेट इम्पैक्ट डालता है एथलीट्स के माइंड पर, ठीक है, कंपटीशन में। तो एकेडमिक स्टैंडर्ड या सोशल रिलेशनशिप या हाई हाई स्पेस एक्सपेक्टेबिलिटी या फिर आपका लीडरशिप स्टाइल, क्या हो सकता है भाई? तो जो लीडरशिप स्टाइल है ना वो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट आपका डालेगा आप एथलेटिक एथलीट्स की परफॉर्मेंस पे, ठीक है। ऊपर कोई बचा तो नहीं। यहाँ देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, थोड़ा सा पिक्स आज की थोड़ा सा धुंधली आ गई है। Leadership is a dynamic process that Caters to need of the individual, ठीक है, members of group, society and people. तो the right answer is B, members of the group. यहाँ देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है अभी। The domain that is primary concerned with the development and improvement of motor skills, cognitive, affective, physical domain या फिर साइकोमोटर डोमेन। तो साइकोमोटर डोमेन इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Observation rating projective technique are use to measure. तो ऑब्जर्वेशन रेटिंग है, प्रोजेक्टिव टेक्निक जो होती है वो किस किस लिए यूज़ कराई जाती है, पर्सनैलिटी या बिहेवियर या परफॉर्मेंस के लिए या ऑल ऑफ the above के लिए। तो जो प्रोजेक्टिव है वो पर्सनैलिटी को मेजर करने के लिए की जाती है। ठीक है, यहाँ देख लेते हैं important definition of physical education, lack of activity destroy the good conditions of every human being while movement and methodology physical education save it and preserves it was said by. तो ये सब किसने दिया था, ये बोला है कि किसने दिया था ये डेफिनेशन आपका, एरिस्टोटल, प्लाटो या फिर ब्राउनविल ने या फिर यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका बी, प्लाटो। ठीक है, यहाँ हम देख लेते हैं सेवेंटी टू में क्या कह रहा है। Younger athletes are more irresponsible and susceptible to external influence, self evaluation, motivation या फिर इंडिविजुअल डिफरेंस। तो किसमें हमारे जो छोटे एथलीट हैं वो किसमें कम होते हैं, इरेस्पॉन्सिबल होते हैं, तो ये सब पूछ रहे हैं। एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस, तो ये A is the right answer. External influence होता है ना, दूसरों से इन्फ्लुएंस होना, वो इसमें कम होता है हमारे यंगर जो यंग एथलीट होते हैं। दूसरा देखते हैं, dash is social significance of the sports, influence others, parting nations, performing enhancement या ब्रिंगिंग पीपल टुगेदर। तो इसका जो राइट आंसर है वो आएगा ब्रिंगिंग पीपल टुगेदर। यहाँ पर देख लेते हैं, the aim of physical education is the wholesome development of human personality for physical wellbeing, social wellbeing, better society या कंप्लीट लिविंग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा आपका डी, कंप्लीट लिविंग। और देख लेते हैं, physical education is an agency through its comprehensive and diverse physical education program is fulfilling the physical obligation, social obligation, general obligation या पॉजिटिव ऑब्लिगेशन।
तो B is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। According to J P Thomas, तो जे पी थॉमस के according the end result of all education all training should be dash. तो क्या होगा यहाँ पे? ठीक है, तो ये डेफिनेशन है, डेफिनेशन तो आपको याद ही करनी पड़ेगी। Personal personality development, overall development या मैन मेकिंग या फिर नेचुरल ग्रोथ। तो राइट आंसर इसका जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा सी, मैन मेकिंग। ठीक है, यहाँ पर देख लेते हैं हम, a sound mind sound sound body is short but full description of a happy state in this world is definite. तो ये जो है ये पूरा गया है कि ये पूछा गया है कि ये किसने कहा था कि एक साउंड माइंड, एक स्वस्थ शरीर में स्वस्थ दिमाग है उसका विकास होता है, कि ये छोटा है बट फुल जो डिस्क्रिप्शन है वो हैप्पी स्टेट है। ठीक है, संसार की जो हैप्पी स्टेट है वो है। तो ये किसने दिया था? इसके ऑप्शन ऊपर है विवेकानंद ने, या फिर चार्ल्स बुचर ने, या फिर जॉन लेक ने, या जे पी थॉमस ने। तो ये आपका दिया था जॉन लेक ने, जॉन लॉक ने। बाकी देख लेते हैं, Swami Vivekananda was option that opinion sorry opinion उनका ओपिनियन था कि what India needs today is not the Bhagavad Gita. तो स्वामी विवेकानंद ने दिया था कि हमार हमें आज के जो युवा हैं उनको भगवत गीता की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, उनको जो है भगवत गीता की ज़रूरत नहीं है, उनको किस चीज़ की ज़रूरत है? उनको यहाँ पर फुटबॉल फुटबॉल की ज़रूरत है। ठीक है, मतलब फुटबॉल ग्राउंड की ज़रूरत है। ये उसने जो स्वामी विवेकानंद थे उसने बोला था। तो यहाँ पर फुटबॉल ग्राउंड कहाँ है भाई? ये आएगा बी। ठीक है, B is the right answer. Which of the following is not new objective of physical education? तो न्यू ऑब्जेक्टिव physical education के नहीं है cognitive domain, affective domain, psychomotor domain या इंटरपर्सनल डोमेन। तो the right answer is interpersonal domain. Sports and physical education form an important part of education system and key contribution to social development, human development, intellectual development, all of the above. So the right answer is D, all of the above. ठीक है, यहाँ देख लेते हैं हम क्या कह रहा है यहाँ पे भाई। Physical education is the sum of those experiences which come to the individual through movement was defined by. तो ये किसने डिफाइन किया था भाई? तो ये दिया था हमारा डेलबर्ट ऑबर्टकर ने, या फिर जी एफ विलियम्स ने, या जे बी नैश ने, या हॉरल्ड बी बैरो। किसने दिया था भाई?
तो डलबर्ट ऑबर्ट टिफर ने is the right answer, ठीक है, दिया था ये। Research demonstrates that sports person benefit from the presence of an audience or other athletes. Sports, the concept of social loafing, social facilitation, social interaction या social independence dependence sorry. तो इसका जो राइट आंसर है वो सोशल फैसिलिटेशन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है भाई। Cohesive cohesive group are necessary part of human human culture, ठीक है, मॉडर्न सोशलाइजेशन, सोशल सिस्टम या स्पोर्ट्स सिस्टम। कोहेशन ग्रुप किसका नेसेसरी पार्ट है भाई? D, so sports system. बाकी क्या है नेक्स्ट देखते हैं हम। Dash is the study of the forces exert on the individual on the group of the group of the individual. तो ये जो है हमारा हो जाएगा मोटर लर्निंग, कोहेशन या फिर ग्रुप या ऑल ऑफ the above. तो इसका जो राइट आंसर रहेगा सी, ग्रुप डायनामिक्स, ये इसका राइट आंसर, ठीक है। यहाँ देख लेते हैं dash is an example of secondary group. तो फैमिली, पीयर ग्रुप या एन सी सी या फिर a group of the railway station. तो C, N C C unit is the right answer. बाकी क्या है भाई, if the captain of the team is if the captain team is permissive type leader, the team will hardly produce result, give out best performance, strive for rank movement improvement, believe in do or die. तो हार्डली प्रोड्यूस रिजल्ट्स, तो जो हमारा कैप्टन है, ठीक है, तो हार्ड ये हो जाएगा इसमें राइट आंसर। एटी फाइव को देखते हैं, sociometric procedure measurement of attitude of social acceptable or rejection among members of a social grouping validity an athletic group is done through measurement scale, expressed preference या सोशल स्किल्स। तो जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे एक्सप्रेस्ड प्रेफरेंस हो यहाँ पे हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what kinds of group are generally cohesive. Largely group जो कोहेसिव होते हैं वो कौन से ग्रुप होते हैं? Scattered group, social racial group, smaller groups. तो जो कोहेसिव ग्रुप होते हैं वो स्मॉलर ग्रुप हैं, जितने छोटे होंगे उतने ज़्यादा कोहेसिव होंगे, मतलब आपस में उनकी बनेगी। यहाँ पर देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, group dynamics is relatively a new concept in dash field. तो वैसे तो बायोमैक्स में आता है, लेकिन फिर भी हम जो ग्रुप डायनामिक्स है वो कह रहा है यहाँ पे साइकोलॉजिकल, सोशियोलॉजिकल, सोशियो साइकोलॉजिकल या स्पोर्ट्स। तो यहाँ पे किसमें होता है आप बता सकते हैं। तो सोशियो साइकोलॉजिकल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। मुझे लगता नहीं यहाँ पे सोको साइको सोशल हो जाएगा, शायद ये ऑप्शन गलत है या फिर स्पोर्ट्स हो सकता है इसमें। तो ये ग्रुप डायनामिक्स, डायनामिक्स मतलब आपका जो मोशन है, मूवमेंट है, तो बायोमैकेनिक्स में आता है ये सब। फिर भी ऑप्शन आपके आंसर की के हिसाब से आपका यही ऑप्शन सोशियो साइकोलॉजिकल। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Ninety two, sports has been able to bridge cultures cultures when compare to arts and music because of sports is. तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा रूल बेस्ड एक्टिविटी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following are the characteristics of slow twitch fibre. तो स्लो ट्विच फाइबर की कैरेक्टरिस्टिक्स बतानी है। रिलेटिवली लो मायोसिन ए टी पी, तो ये सब इसमें ए टी पी और उसका है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, जो जो स्लो ट्विच फाइबर होते हैं ना वो स्लो होते हैं, स्लो कैल्शियम हैंडल करते हैं और शॉर्ट शॉर्टनिंग स्पीड होती है उनकी। तो ये होता है B is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following is not a good psychological psychological benefit of exercise, it increases venous return. तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा सी, डिक्रीजेस, हमारा क्या करता है, डिक्रीज करता है एरोबिक थ्रेशोल्ड को। यहाँ पर क्या देख रहे हैं, यहाँ पे मैच करना है लिस्ट सेकंड से लिस्ट फर्स्ट से लिस्ट सेकंड को। तो आंसर है वो हो जाएगा हमारा। तो देखिए इसमें क्या होता है, जो बाइसेप्स है हमारा वो वो बाइसेप जो है हमारा स्पाइनेट्स फोर आर्म को हमारा फ्लेक्स करने में काम आता है। तो ए का फोर्थ, तो ए का फोर्थ हमारा किस में है भाई, बी में, बी में भी है, सी में भी है। ट्राइसेप्स को देखते हैं हम, तो ट्राइसेप्स में हमारा एक्सटेंड करने में फोर आर्म को काम आता है, तो यहाँ सेकंड हो जाएगा, तो यहाँ बी और सी सेकंड है। सी में देखते हैं ग्लूटियस जो है हमारा, तो इसका हो जाएगा एक्सटेंड the rotate C thigh, तो थाई को रोटेशन करने में आता है, तो सी हो जाएगा, तो B is the right answer. तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम।
ठीक है। During the exercise blood supply to the muscle is, तो एक्सरसाइज के दौरान जो ब्लड सप्लाई है वो इंक्रीज होता है, ऑब्वियसली बात है। Dash is a kind of contraction maintains the various joints certain position against the force of gravity. तो ये बदला है कि डैश काइंड ऑफ कॉन्ट्रैक्शन जो है इस टाइप से जॉइंट का जो वेरियस प्रोटेक्शन है against the force of gravity वो रहता है। तो किसमें रहता है देखते हैं, आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक या इसेंट्रिक। तो इसका जो राइट आंसर है बी, आइसोमेट्रिक में हो जाएगा, ठीक है। जब मूवमेंट ही नहीं होगा तो कैसे हो जाएगा, तो आइसोमेट्रिक होती है जिसमें मूवमेंट नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following are the characteristics of, ये तो हो गया था हमारा, ठीक है। तो लास्ट क्वेश्चन है हमारा आज का, देखते हैं, which of the following is not a joint in the human body. तो कौन सा इनमें जो जॉइंट नहीं है, तो ball and socket, hinge joint या रेंज जॉइंट या फिर ग्लाइडिंग जॉइंट। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा इसका हो जाएगा रेंज जॉइंट, कोई मूवमेंट नहीं होता, कोई भी हमारा जॉइंट नहीं होता। तो ये थे हमारे आज के हंड्रेड क्वेश्चंस जिसमें हमने DSSSB के पूरा कंप्लीट क्वेश्चन पेपर हमारा डिस्कस कर लिया है। ऐसे ही नेक्स्ट सीरीज़ हम ऐसे ही आपके लिए लाते रहेंगे जिसमें पीजीटी के फीमेल के होंगे, मेल के होंगे और टीजीटी के मेल और फीमेल के होंगे और बाकी क्वेश्चन पेपर लाते रहेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली हमारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलते हैं, अगली वीडियो में मिलेंगे, ऐसी मेहनत करते रहिए, ठीक है। Thank you, bye bye.